dear students, पिछली क्लास में आपको एक थोर्म करवाई थी, वह थोर्म थी कि लेट एन बी एन आर्बेटरी नार्म लीनियरी स्पेस, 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 लीनियरी स्पे by by capital fx f equal to fx for all f elements of n star such that norm of fx equal to norm of x यह आपको पिछली का किशा में आपको बताई थी चारम और इसके आगे का जो पार्ट है वहाद आपन करेंगे यह इस्तिति आपकी है अब आपको फ्रजर आपके पास दे मेपिंग एक मेपिंग अपन डिफाइन करें साई जो कि एन से second conjugate space n star में डिफाइन है a आपके रफे दे में आपको और आपके ते जुक्तर ख़ for all x elements of n is an isometric isomorphism of n into second conjugate space n double star second dual space तो यहां देखिए कि यह तो पार्ट आपको आपन आज करेंगे यह वाला कि यदि आपका साई n से n double star में एक मेपिंग है जो किस तरह से डिफाइन है साई एक्स इकल ट्रक्ट फोर अलग्स elements of n तो अपन दिखाएंगे कि यह तो मेपिंग है वह isometric isomorphism है n into n double star के मदर roadmap तो इसको isometric isomorphism आफको जिרखाना है तो isometric isomorphism दिखाने के लिए आपको क्या नशेकर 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 आपको जिक्राना आए पंक्शनल है करें और साई वन वन है तो अपन कहेंगे कि यह आइसो मेट्रिक आइसो मोर्फिचम है ऑफ एन इंटू एंड डबल स्टार इसी फूरी थ्योरम है तो आपको साथ में करने आदा पार्ट है तो यह तो आपका जो पिछली क्लास में बताए थी उसका यह फूरूफ यहां पर लिखना है आपको यहां पर उसके बाद में आपन यहां देखेंगे कि कि नाव वे डिफाइन we define a mapping psi from n to n double star such that psi x equal to capital Fx for all x elements of n number एक लगा दे we show that that this mapping mapping is isometric isomorphism of n into n double star n into n double star first अपन देखेंगे psi है वो 1,1 है psi is 1 linear देखने पहले psi is linear so let x and y are elements of n and alpha is any scalar any scalar तो psi x plus y equal to capital Fx plus y y first इसको यही छोड़ दें दो नमबर कर दें इसको since capital Fx plus y F कैसे define बता है था यह अपता है Fx plus y since Fx F equal to Fx for all F elements of n star for all F elements of n star इसको इसको से define होता है तो imply capital Fx plus yf equal to Fx plus fy since F अपका कैसे F is linear equal to यह हजाएगा capital F F, X, F, F, plus capital F, Y, F, capital F, Y, F, equal to F, X, plus F, Y, F, for all F elements of N star. So, capital F, X, plus Y, equal to capital F, X, plus capital F, Y. इसको अपन नमबर लगा देते हैं. साई इसको डिफाइन की नमबर एक, दो और तीन नमबर. तो सेकेंड और थार्ड इंपलाईच, साई, X, plus Y, equal to F, X, plus F, Y, बाइ सेकेंड की है, capital F, साई, साई, X, plus Y, equal to capital F, X, plus Y, भी है, और थार्ड आप यह है, तो इक्वल टू, यह जाएका, साई, X, plus, साई, Y, यह बाइ फर्स्ट, सो अपन देखा, साई, X, plus Y, equal to, साई, X, plus, साई, Y, यह नमबर च्यार कर दें, अल्सो, साई, एल्फा, X, equal to F, एल्फा, X, F, एल्फा, X, नमबर फर्स कह दें, सिंस, F, एल्फा, X, F, equal to F, एल्फा, X, F, आफका, linear है, तो, एल्फा, F, X, equal to, एल्फा, capital F, X, X, F, equal to, एल्फा, capital F, X, F, तो, F, एल्फा, X, equal to, एल्फा, F, X, नमबर च्यार कर दें, फिफ्ट और शिफ्ट एंग्लाइज, साई, एल्फा, X, equal to, एल्फा, F, X, equal to, एल्फा, साई, X, किवाई, एल्फा, साई, एल्फा, X, equal to, इस, नमबर, सा, साथ नमबर, और इससे पहले पन ली दिखाए, साई, चाए नमबर में, तो, दो, वर्ण, शेवाद, एल्पलाई, साई, इज लिनियर, साई, किसा है, लिनियर है, साइ आपके पास लीनेर आ गया है आप क्या बत गया है साइ जो है वो फंक्शनल है या बाउंडेड है लूएंडेड हैं फंक्शनल है या है for all x elements of n implies norm of psi x equal to norm of x for all x elements of n यह फिस्तरी कलास वे अपने देखा था कि since norm of capital of x equal to norm of x होता है for all x in n तो यह implies कर रहा है psi is bounded implies psi is functional psi अपका functional है अब अपन देहेंगी psi है इस वन वन तो for x and y are elements of n let psi x बराबर psi y अबर अपन दिखा दें x बराबर y तो अपना होजाएगा कि psi अपका 1 1 है तो then since norm of psi x minus psi y equal to norm of capital f x minus capital f y equal to यह होजाएगा norm of f x minus y अब अपने पीछे दिखा है कि सिंस f x plus y equal to f x plus f y and f alpha x equal to alpha f x इन दोनों को फन ने यूज किया है और यूज करके फने इस कहेंगे कि so f x minus f y equal to f x minus y f x minus y यह जाएगा और यह equal to जाएगा norm of x minus y तो फने दिखा कि norm of x minus x y equal to norm of x minus y तो hence x x बराबर x y implies x x minus x y equal to 0 तो यह implies करेगा x psi x बराबर psi y ले रहे है तो x बराबर y आ रहा है तो means psi कैसा है is 1-1 psi 1-1 आ गया तो psi कैसा होगा isometric isomorphism हो गया hence psi is isometric isomorphism of n n-to-n double star यह आपकी धर्म थी इसका दूसरा statement और भी है जो एक जामें पूस लेते हैं another statement कि लेत x not equal to zero element का से बी ए non-linear sub-space space non-linear space non-linear space over the field K given X elements X let phi X F equal to F X for all F elements X star then phi X is a bounded linear functional on X star that is phi X is elements of X double star in N double star rather the mapping the mapping the mapping is an isometric isomorphic of X on to the sub-space X K Jiske Ndair phi X elements are capital X E of capital X double star अ अ जो कल और आज जो थर्म करवाई हैं वो दोनों मिलाकर यह आपका इस थर्म का दूसरा statement है इस पार मैं भी एकजाम ये पोस्ट लेता है जान रहे हैं कन्फिल्ट मत होगे थेंक्स इस्टोंड्स